हेलो दोस्तों स्वागत है आपका M.K.M.O.N. classes में तो आज हम बात करने वाले हैं Chapter 4 यानि की Determinant की पहले हम देखेंगे Determinant एक्किली होता क्या है उसके बाद आगे हम लोग उसकी property के उपर proceed करेंगे चले देखते हैं Determinant तो यहां पर देखेंगे पर Determinant क्या है? Determinant लिखा हुआ है Let A यानि कोई एक representation उसका है A, I, J आपको पता है यहां पर यहां पर रो है J क्या है आपको यहां पर कॉलम है किस order की होगी N cross N यानि कि यहां से पता चाड़ा है कि सब्सक्राइब यहां होगा यह नंबर यहां होगा इसका मतलब सब्सक्राइब जितने रो होंगे उतने ही कॉलम इसमें भी होंगे यानि कि यहां पर simple सिवा जो Determinant आपके होगी वह एक आपकी square matrix होगी be a matrix of order N cross N यानि कि दोनों का सेम होगा और simply as क्या लिए सकते हैं इसका order N दे सकते हैं यानि कि यहां पर 3 होता तो मतलब 3 cross 3 होता 2 होता तो मतलब 2 cross 2 का होता यानि कि जब दोनों चीज सेम है तो आप उसको एक की number दे सकते हैं तो for example के तो मैं बात करूंगा तो हमने यहां पर दो एक्जांपल राइट किया आप देखिए क्या लिखा है यह इस तरह जैसे हम सार मैट्रिक्स लिखा है किस order का यह भी आपका 2 cross 2 है और second example होगी कि आपका 2 cross 2 की matrix लिखी हुई है अब इसका determinant कैसे लिखेंगे तो आपको करना है कि determinant of अब यहां पर देखिए A है तो हमने यहां पर A लिखा ठीक determinant of A क्या हो जाएगा आपका normal यह जो line होती है यह आपकी matrix की होती है और normal यहां पर आपको simple से line कीज़ नहीं है यहां 1 आएगा 3 आएगा 2 आएगा 4 आएगा यह क्या हो जाएगा यह आपकी determinant of A हो जाएगा यहां इसको determinant इस्तरा right करते है उसी तर जिब मैं इसकी बात करूँगा कैसे लिखोंगा यहां देखें तो इसको प्रौपर फूर् जिंप्ल से line को यहां पर क्या है यहां पर क्या यहां परिटल रहनों सकते हैं तो आप उपने इसाफ सभागेंगे तो उम्मेद करेंके बात समझवांगी होगी अब यहां बात करते हैं सब जो डीटर्मेंट में लिखते हैं इसकी वाइलू कैसे निकालते हैं वह भी देख लिखते हैं साथ में आपे समझे करें जब आपके सामने कोई एक डीटर्मेंट दिया जाएगा बोलेगा कि इसको solve करिए या इसकी evaluate करिए या इसकी value बताइए आपको तो तो क्या करना है सिध़ा सिधा क्या Determinant of a जो आपका होगा वह इस तरह भी रिधक आ ळाता है और इसको इस तरह भी लिखते हैं मॉड लगाके Determinant of a इसको इस तरह भी रखते मविट करते हैं लेकिन माइनश लगाना पड़ता है। यहां पर करेंगे अपको डिटन में निकालना पताएगा। तो उम्हेत करेंगे चीज़े आपको समझ चाहिए है, आप चलते हम लोग next concept की तरफ हमने डिटन में क्या, टू ग्रोस टू की देखी तरह हमने लोग निकाल लेंगे, क्या 3 cross 3 कर लेंगे 3 cross 3 मतब सब 3 row यह होंगे 3 column होंगे आपके अब लिसे मैं बात करूँ क्या determinant of order n की चलिए दिखते हूं वो कैसे लिखा जाएगा हमने यहां पर matrix write करी आपके सामने है देखिए क्या जब determinant of n की बात करेंगे जब सीधर सीधर क्या determinant of order n की जब बात करी जाएगे तो क्या आपके इस दिवांगे चीज़ें कि सर उसमें n row होंगे और n column होंगे that's it ना तो यहां पर क्या होगा देखिए यहां पर last जो हमने लिखा है प्रापर क्या है यह यहां पर n row होगे और क्या होगे n column होगे इसका मतलब क्या होगा यानि कि यह जो बता रहा है क्या बता रहा है इसका मतलब यह हो कि सर यह पहली रो है और पहला column है कि दुखिए पहली रो और पहला column का पहला element हो गया यह क्या बता रहा है यह सर पहली तो रो है लेकिन column कैसा है यह जे अब यह 3 के बाद यहां 4 आएगा 5 पाएगा इस तरह चलता रहेगा तो आपके क्या आएगा इपी जे आएगा उसी तरह यह आपकी पहली रो तो है, Why औरने प्हसे हो गाएगा उमिद के रहे बाच हो जाएगे साथा यह उना आपकी न प्हसें गरें बास आएगी, nth row nth column यानि कि यह क्या हो गया आपका n cross n का हो गया तो इमिद करने चीज़े आपको समझ जाए होगी इससी तरह कि matrix आपके सामने होगी बोलेगा कि इसकी value find के लिए चलिए अब हम चलते हैं इसके question exercise 4.1 पर आपका पहला question क्या लिखा हुआ लिखा हुआ evaluate the determination in exercise 1 & 2 यानि कि आपका फाहला question आपको इवलिवेट करना है यानि उसकी value बतानी है तो मैंने आपको इसका introduction बताया था उसमें proper चीज़ हमने बताई थी अब जो इस तरह question आयत क्या करना है इसका multiply करने से कितना है आपका minus क, तू आयगा और इसका multiply करने से पहले आपको already minus यहां लगाना पड़ता है फिसका multiply माइस 5 multiply माइस फोस करेंगे कितना है minus 20 और यहां minus minus क्या हो जाएगा plus का 20 हो जाएगा तो कितना है तो आपका इंसर हो तो उम्हीद करें सिर्य समझ में आ रहे होंगी क्या कि हमने पहले हमने इसका मैंटिप्लाइश से किया यहां लगाया है माइनस तू आया उसके बाद इसका मैंटिप्लाइश करते हैं तो हम यहां अल्रडी पहले क्या लगाते हैं पहले लगाते हैं माइनस फिसका करेंगे तो यहां क्या होता है यहां the क्या करेंगे साधर इसका मझिंब्ल ऐसे करेंगे इस लिए करते हैं तो हम द्वह से एचाथ कर्तेरे हैं किар बात क्या करेंगे सारी। doch करेंगे बिल्कुल सही बात तो भी करेंगे हिसका है कितना है और हाई जाएंगा कर तोटब कर एक सै कर दो ते एंब से पिछ यहां पर ऐसे करते हैं डाइगा X आएगा 1 आएगा आपको पता यह formula होता कितना A plus B A minus B यहां क्या हो जाएगा X square minus 1 plus square यानिकी 1 हो जाएगा उसी तरह जो दिखिये हैं X square से X square remove जाएगा इस X से यह X remove हो जाएगा यहां कितना बजाएगा X cube plus का 1 X square minus minus plus का 1 तो यहां पर देखिये कितना आएगा X cube X square 1 plus 1 कितना हो जाएगा 2 हो जाएगा यही क्या हो जाएगा यही आपका answer हो जाएगा अब यहां पर normally equal to 0 होता तो मैं इसके factor निकाल लेता लेकिन यहां पर नहीं तो आपको यह तक रखना है चलिए अब देखते हैं question number 3 question number 3 आपका लिखा हुआ है क्या A आपको एक matrix given है then so that आपको क्या है determinant of 2A 4 determinant of A यानि कि पहले हम इस A का हम निकालेंगे determinant of A निकालेंगे उसको हम लोग 4 से multiply कराएंगे जो आएगा वो determinant of A 2A के बराबार आच जाएगे यानि कि simple सी बात है यहाँ पर A होगा तो हम determinant of A निकालेंगे यहाँ पर 2A होगा तो हम determinant of 2A निकालेंगे पहले इस A को हम write करते हैं इस तरह हमको यहाँ बनाना कितना 2A बना तो इसमें 2 से multiply करना पड़ेगा और 2 का multiply आपको इसके साथ भी करना पड़ेगा आपको निकालना किया हमको निकालना इसका determinant of 2A तो हमने कहा था determinant of 2A चाहे आप इस तरह write करिए चाहे आप इस तरह write करिए तो यहाँ भी क्या होगी यहाँ की matrix line हट जाएंगी यहाँ determined line आजाएंगी इसको normally हम कैसे solve करते हैं उसी तरह इसको solve करेंगे कितना के सब swepteli से करें जाइएंगा आपका 8 हो जाएगा माइनास लगा do कितना आएगा 32 याद रखिए कि जब इसका मुल्टिप्लाइ करा लीजिए गा उसके बार आपको एक माइनस लगाना फिसका मुल्टिप्लाइस से कराईएगा ठीक है यह कितना है माइनस का 24 तो क्या हो जागा यही आपका अधि आपने यही निकाला यानि कि यह आपका LHS था उसके मुल्टिप्लाइ करा देंगे यहाँ निकालते हैं पहले डिटर्मिनेंट आफ ए तो डिटर्मिनेंट आफ ए निकालना बड़ा असान है जो मैट्रिक दे रखिए उसको हमको डिटर्मिनेंट में क्योवल चेंज करना है बस कितना हो जाएगा 1 4 2 & 2 हो जाएगा तब आपको पत्ता है और जास कितना आपको मैसे तो आपने मायन consensus रखिए पैसके अदैपो कितना है 102 3 इतना है माइस से 24 यानि कि LHS बराबर क्या आ गया अर्चेस आ गया को यही प्रूब करना था लह इकल तो आर्चेस जो की प्रूब हो चुका है अब देखते हैं को नंबर फोर तो खुशन नंबर आपका फोर लिखा हुआ इस तरह यहां भी करना है पहले क्या करना है पहले आपको यहां पर थ्री यह बनाना पड़ेगा यहां कितना आएगा जिरो होगा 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 एंड टोल्व होगा तो उम्मीद करें समझ में अब इसका क्या निकालना है इसका हमको निकालना है क्या यहां प्लुम के प्लस होगा यहां मैनस होगा यहां प्लस होगा को अब करेंगे ठीक है यहां पर दिखते हैं यहां पर देख वोती है नि कितना है पहले 3 आएगा यह जब 3 के according copy जिस line में होगा यानि कि यह proper यह line जाएगी यह line जाएगी बच्चे का क्या यह दुनों लाइन बच्चे कि हम इसे write कर लेते हैं यहापे अब देखिए यहापे क्या आएगा minus आएगा, हमने minus लगाएगा, 0 लिखा यह इदर जाएगा, यह जाएगा यानि कि यह line जाएगी, यह line जाएगी कितना आएगा 0, 0 आएगा 6, 12 आएगा ठीक है, अब क्या आएगा? यहाँ पे plus का आएगा 3 आपका अब देखिए जिस line में यह line जाएगी यह line जाएगा, यह line जाएगा हमने यहां पर जीरो, जीरो, त्री, एंड जीरो, तो उमीद करें, बास समझ भी आई होगी, ठीक है, उसे दर नॉर्मली आपको open करना है, भी बहुत से question करेंगे, एच्छ इस्पेक्टर सो जाएगी, तो यहां पर 3 लिखा, 3 लिखा, अब इसको आपको open करना आता ही, यानि कि इस 36, already सर माइस लगाते है, इसका मुल्टिप्लाइस करें कितना आएगा, 0, यहां 0 लिखा, यहां 0, माइनस का यहां 0 आएगा, प्लस का यहां 3, यहां 0, यहां माइनस का 0 आएगा, ठीक है, तो यहां पर कितना आएगा, यहां पर 3 होगा आपका, अब यहां पर आएगा 36 आए 108 उसी तरह हमको 27 determinant of a की value निकालनी है जब दोनों equal हो जाएंगे मतलब क्या हो गया दोनों equal हो गया आपके पहले हम निकालेंगे पहले हम निकालते हैं निकालते हैं अब एक ऐसे निकलेगा आपके सामने वही चीज है यानि कि जो determinant of a होगा वह आगे क्या आएगा plus minus 0 इस तरह आएगा यानि कहने का मतलब यह है यह जो है अब यहां पर क्या होगा यहां आपका plus होगा यहां क्या होगा यहां मानस यहां plus जिस according हमने यह open किया उसको भी open कर लेते हैं जब हम 1 के साफ करेंगे तो यह लिखेंगे वन वाली लाइन यानि कि यह इदर जाएगा कितना बचेगा यहां पर 1024 आएगा फिर यहां पर आएगा जीरो फिर जीरो वाली लाइन जाएगी इदर नीचे उपर यहां कितना आए होगी अब normally यहां 1 x का मुल्टिप्लाइश से करेंगे कितना आएगा 4 आएगा और यहां यहां आपका 4 आएगा यहां यहां आपका 0 यहां आपका 0 रहेगा इतना आजाएगा 4, यानि कहें निकाल लिए, हमने साथ निकाला, Determinant of A कि वेलु कितना निकाली, 4, लेकिन आपका यहाँ पर, यह आपका LHS था, आपका आरचस कितना गिवन है, आपका आरचस गिवन है, 27 Determinant of A 27 ऐसे रखेंगे अभी हमने Determinant of A की विल्यू कितनी निकाली 4 निकाली यहां रखेंगे कितना हो जाएगा आपका 1,0 8 हो जाएगा तो अब देखें क्या जो LHS है आपका वो जो RHS है वो क्या है आपका एक्वल है जो कि आपको प्रूब करना था नॉर्मली प्रूब हो गया तो मिद करें Q4 आपको समझ जाया होगा अब चलिए देखते है Q5 यह चीज़ आपको नहीं समझ जाई है जिसने मने कैसे उपिन किया है अब फिप वाले Q5 में आप अच्छे से सीख सकते है देख समझ को निकालना था इसको इसकी value निकाल नहीं है ठीक है तो नॉर्मली आपको पता यहां क्या है तर यहां plus है यहां minus है यहां plus है यहां पर जब 3 के recording open करेंगे 3 आएगा ऐसे line की जिछते हैं यानि 3 जिस line में है वो line रिपो जाती है तो यह इधर जाएगा यह इधर जाएगा क्या बचेगा आपका 0 5 आएगा minus 1 0 आजाएगा उसी तरह क्या करेंगे यहां यहां देखिए minus है तो minus लगाया अब यहां पर क्या नंबर है minus 1 है तो इसको ब्रेकड में लिखते है इधर आएगा तो यह line जाएगी यह line जाएगी जो बचेगा वो लिख देंगा नहीं कि 0 3 minus 1 and 0 उसी तरह अब इसके पार जाएगे यहां plus होता है लेकिन यह number यहां पर कितना minus 2 यहां minus 2 लिखा हमने अब यह देखिएगा यह जिस line में होगा यह line इधर जाएगी यह line जाएगी जो बचेगा उदर आए करेंगे 0 0 3 5 तो इमीद करें चीज़े समझ में आ रहे होंगी ठीक अब यहा 5 को multiply minus 1 से minus 5 आएगा यानि minus minus plus हो जाएगा यहां minus minus क्या हो जाएगा plus का 1 हो जाएगा 0 को multiply से 0 से 0 आएगा और यहां minus लगाते है 3 को multiply minus 1 से minus 3 minus का minus plus 3 आजाएगा plus minus minus का 2 होगा 5 को multiply 0 से 0 आएगा 3 को multiply 0 से 0 आएगा तो यहां पर दिखिए 3 यहां कितना यहां 5 है प्लस यहाँ one यहां कितना यहां थरी है यहां टू है और यहां पर जीरो है तो five you multiply 3 से five 59 यहां पर थरी आ गया यहां के जीरो हो गया यह आपbroken 18 हो जाएगा तो पकर का सब scooter के तो को सब्सकता हूं क्या होगा करेंगा आपको अच्छा स्कुलिए क्लियर हो जाएगा क्या सर पहले यहां तिरी आएगा लाइन की चेयेंगे जिस लाइन में यह होता है Commercial यह झाये सकश्री याए इदर लाइन जाएके से इधर लाइन जाये कि यह यह जेगा यहां 2 आएगा माइनस का 2 यहां 1 आएगा फिर अब यहां प्लस का 5 एंगा इसे राइट करेंगे तो यह लेंज आएगा यह लेंज आएगा कितना बचेगा 1, 2, 1, 3 तो मिर कहरें तिनी समझ में आए होगी बार अब देखिए यहां 3 आया 1 का मुल्टिप्लाई 1 से 1 आएगा अल्रड़ि माइस लगता है 3 का म्यमिंज 2 से मामिज 6 मेस मैस प्लस का 6 orchestra जाएगा माइस मैस प्लस का 4 हो जाएगा यहां पे 1 आएगा माइनस लगा इसका मुल्टिप्लाई से करेंगे मैस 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 4 आएगा दूरज, इहां फाइव लिखेंगे 3 मैनस का 2 यहां पे 3 आगे, कि इसके बाद कितना हो जाएगा एड करने के पाफ आपका 46 तो उम्मीद करें चीज़े आपको बिल्कुल किलियर हो रही होंगी चलिए देखते हैं इसका थर्ड पार्ट इस थर्ड पार्ट कैसे सॉल करेंगा वहीं इस तरह यहां सर्प्लस यहां मानस यहां प्लस तो यहां पर क्या आएगा आपका 0 को पिन करेंगे यह दो लाइन जाएंगी तो यहां कितना आएगा 0,3,3,0 अप्टोड़ा मैं फास्ट कर रहा हूं इसको तो देखिएगा आप नोर्मली आपको उम्मीद करें समझ में आया होगा इसका इसका करने 0 आएगा प्लस का 9 यह दो फ्लस टेलाolie आएगा इसका इसका इसदेकर इसका इसरे करेंगे कितना आएगा minus का 0 आजाएगा आपका इसको करेंगे माल और दिम है लगता यह मास में स्कसिक्ष करेंगा यहां माय Illust कित्री आ जाएगा यहां गिल्ला।ST एठतिल आएगा क्लफ से जीर्ट रगाव 6 प्लस का 6 आजाएगा यहां मायस का 6 आजाएगा अब 6 में 6 आजाएगा, कितना गाएगा? 0 होगी तो इम्हेद करें चीजए आपको समझ्यारी होंगी, तो इसका 5 पार्ट हो आपको उसी त्राइ करिएगा, चीजए बिलकुल आसान है, इसी तरह आपको करना है, पिछले थे के लिखेंगे determinant of यह लिखेंगे और इसको हम लोग इस तरह भी राइट कर सकते हैं जब इस तरह राइट करेंगे तो इसको हमको determinant change करना पड़ेगा 1 2 5 1 1 4 minus 2 minus 3 and minus 9 अब इसको कैसे solve करना है सार हमको बहुत अच्छे से आता है कैसे यहां सर प्लस है यहां minus होता है यहां plus होता है बिलकुल सही बात यहां one के ओपन करेंगे तो कितना आएगा यह लैँ जाएगी यमार सधक्रा या- यहां कितना यह लिखेंगे यह लैडियों योपड़ फाइव प्लस लगाया यहां एहां-2 तो यहां-2 रखेंगे यह लाइन जाएगी जाएगी यह लाइन जाएगा-2-5-1-4 तो भाइन करनें जीज़े आपको सवचल जारे होंगी अब चली यहां वान नहीं इसका में इसका नाइन आएगा यहां अल्रीडी मायन सब्सक्ता है तो यहां प्लस माइनस आपका माइनस रहीगा है यहां पर 2 है तो लिखला फ्रेहर हुआ है यहां मैलिट्प्ला इससे करेंगे 8 हो जाएगा 5 को मैल्टिप्लाई द्यकैस भू 1 यह मैल्2 लिखा हैं यहां पर आपका 6 आजाएगा और 3 plus 3 6 minus 6 is equal to कितना आगया 0 आगया यह क्या होगा यह यह आपका answer हो गया तो उम्मेद करने चीज़ें आपको समझ्या रहे होंगी आप चलते हैं question number 7 तो देखते हैं इसका multiply से करेंगे तो एकस कार आएगा इसका multiply से करेंगे 24 आ जाएगा अब यहाँ पर कितना आएगा यहाँ पर आपका 18 आएगा यहाँ पर आपका तो नहीं को जाएगा इसी तरह को जाएगा आपको मिलेंगे आपके पेपर में बस आपको तो समझ के करना है चलिए देखते हैं इसका सेकंड पार तो सेकंड पार्ट इसका है है डिटेर्मिन एक यहां दे तो क्रोस्टुकी की नॉर्मजली से तरह सौल कना है तुह का मिलिट्टीप्लाइब फाइफ से टैना य अंगा और तो का मैनस लगाएगा इसका multiply से करेंगे साथ 12 आएगा उसी तरह 5 multiply x से 5 x हो जाएगा minus already लगाते हैं इसका multiply से करेंगे 6 x हो जाएगा तो यहाँ आपका minus x बचेगा क्योंकि 5 x में से 6 x जाएगा यहाँ पर आपका minus 2 बचेगा minus 2 बचेगा तो x कोई लिए इतनी आगए लिए आपके 2 आ गई यही आपको x निकालना था तो उम्मेद करने चीज़े आपको समझ आ रही होंगी पहले exercise बहुत आसान है बस थोड़ा सा आपको समझना है प्रोसीजर सीखना है इसलिए आपको आसान क्या क्या क्योंकि यह सब चीज़े आपको question के अंदर वहां बनेंगी तो इस तर डारेक्ट सॉल्व करना है एस टेप टो एस टेप नहीं सॉल्व करना है तो आपको इस तीलिए अच्छी अच्छी से कराई जा रही है तो दिखते हैं इसका इस एक्सराइज का last question question number आपका 8 है इखा हुआ इफ दो डिटेर्मेंट आपको दे रखें दिन एक्स एक्स बोला गया किसके एक्क्वल होगा ठीक यह multiple choice question है हमने यहां पर option नहीं रखें बस सॉल्व करना देखना है कौंस option आपका आ रहा है मैं बता दूंगा अभी आपको इसका multiply से करेंगा 36 साथ इसका multiplex करेंगे 36 आएगा यहां पर क्या हो जाएगा यह आपका जीरो पजैगा और 36 रहेंगा यहां पर 36 आजयेगा यहां पर 36 x-square तो यहां से x की विलेखनें कितना निकल एगा प्लस माइनश अडरूड 36 और प्लस माइनस आपका इसे रहेगा यहां आपके 36 का स्क्वाइरूट कितना सिख्स होता है यह क्या हो जाएगा यह आपका एंसर हो जायाएगा तो आप अप्सन में देख लीजिएगा ऑप्सन कौन सा होगा वह आप देख लीजिएगा प्रापर ठीक है तो उम्मीद करने चीज़े आपको समझ जाया होंगी तो दोस्तों आज के यह बस इतना ही मिलते हैं नेस्ट क्लास में